अस्सलाम वालेकुम, welcome to literature lover. आज का हमारा टॉपिक है symbols of Gulliver's Travels by Jonathan Swift. तो स्टार्ट करते हैं हमारे सिंबल। सबसे पहला सिंबल जो हमारे पास आता है वो है लिलीपुशियंस का। जो लिलीपुशियंस है उनको रिप्रेजेंट करके जो इंग्लैंड की सिचुएशन है उसको बयान किया गया है, एक सिंबल के तौर पे इनको रिप्रेजेंट किया गया है। जो ह्यूमन काइंड का एक्सेसिव प्राइड था उसको शो किया गया। इसके अलावा जो पॉलिटिकल सिचुएशन थी इंग्लैंड की, या इसके अलावा जो चर्च वाले कैथोलिक चर्च या प्रोटेस्टेंट्स थे उनमें जो कन्फ्लिक्ट थे उनको शो किया गया है इन लिलीपुशियंस के ज़रिए से। जिस तरह के हमारे पास दिखाया गया था कि लो हिल्स और बिग हिल्स जो थी वो कर, एक रिप्रेजेंट करते हैं पॉलिटिकल सिचुएशन को। उनकी जो पॉलिटिकल सिचुएशन थी, उनकी जो अपर क्लास थी उनको हाई हिल्स के साथ कंपेयर किया गया और जो लो हिल है उसके साथ जो लोअर क्लास पॉलिटिकल सिचुएशन है उसको बयान किया गया। उसके बाद इस इसमें एक दिखाया गया था बिग इंडियंस और लिटिल एंड बिग इंडियंस, तो उसमें दिखाया गया है कि किस तरह से जो कैथोलिक चर्च वाले हैं इसको रिप्रेजेंट किया गया है। कैथोलिक चर्च और जो प्रोटेस्टेंट्स थे उनके दरमियान जो कन्फ्लिक्ट था उसको रिप्रेजेंट किया गया है इसके ज़रिए से, लिलीपुशियंस के ज़रिए थे। तो ये सारी जो इंग्लैंड की सिचुएशन है उस पर जो है उसको रिप्रेजेंट किया गया है लिलीपुशियंस को यूज़ करके, इनको रिप्रेजेंट करके। नेक्स्ट जो symbols सिंबल हमारे पास आता है वो है ब्रोब्डिंगनैग्स का। जो ब्रोब्डिंगनैग्स है ये पर्सनल और प्राइवेट लाइफ को शो करते हैं। जी ह्यूमन काइंड की पर्सनल लाइफ है, जो उसकी फिज़िकलिटी है ह्यूमन की, कि वो किस तरह से अपने आप पे प्राइड करता है और वो किस तरह से गिरा हुआ है अंदर से एक्चुअली, तो वो उसको शो कर रहा है। उसके जो प्राइड प्राउडी वे है या जो भी उसकी फिज़िकलिटी है उसको शो कर रहे हैं। तो वहाँ पे जो गलीवर है वो ट्रैवल जो उसका सेकंड जर्नी है उसमें ब्रोब्डिंगनैग्स में हमने देखा है कि वो किस तरह से जो ह्यूमन काइंड है, वो जो लोग थे वहाँ के वो बहुत ही ज़्यादा बड़े बड़े थे और वो अपने आप पे वो अपने आप से सेटिस्फाई थे और बहुत ही ज़्यादा प्राइड कर रहे थे कि हम जो है इस तरह के हैं। तो जो जो उसके उसमें बहुत से हमने देखे कि किस तरह से दिखाया गया कि कुछ लड़कियाँ ऐसी थी जिनके पास स्मेल आ रही थी, या कोई औरत थी जिस जिसको ब्रेस्ट कैंसर था। इसके अलावा एक शख्स था जिसको ट्यूमर था या कैंसर था। एक एक और इसी तरह के एक और पर्सन दिखाया गया था जिसकी लेग्स जो है वो वुडन थी। तो इस तरह से जो उनका प्राइड है उनको दिखाने की कोशिश की की गई है कि आप जो हो आपकी औकात इतनी सी है। उसका जो लेवल है ह्यूमन काइंड का जो लेवल है वो बयान किया गया कि वो किस तरह से जो फॉल करता है। उनके बस में कुछ भी नहीं है कि ये जो प्राउड है ये सिर्फ़ और सिर्फ उनके हाइट की वजह से है, या ये अपने जो अंदर की छुपे हुए जो ऐब हैं, जो भी खामियां हैं वो उसको नज़रअंदाज कर रहे हैं, अपने आप को देख नहीं रहे। जो उनके इंटरनल सोच है या इंटरनल जो उनका रिलेशन है या किस तरह से वो चल रहे हैं वो उसको बिल्कुल भी नज़रअंदाज कर देते हैं।
थर्ड जो जर्नी हमारे पास आता है या थर्ड सिंबल जो है वो है लेपुटेंस। जो लेपुटेंस हैं ये सिंबल है और ये शो करते हैं जो फोली होती है, जो बेवकूफ़ी होती है, the theoretical knowledge of knowledge. जो थ्योरेटिकल जो वहाँ के लोग होते हैं लेपुटा के, वो मुख्तलिफ़ मैथमेटिक्स और साइंस और फ़िलासफ़ीज़ उस उनमें घुसे होते हैं, ऐसी फ़िलासफ़ीज़ में जिनको कोई भी मुँह सर नहीं होता, मीन उनके आ, कोई भी फ़ायदा नहीं होता, अफादियत नहीं होती, बल्कि वो अपने आप को उजाड़ के बैठे होते हैं। जो अपना आप है उसको इसमें डिस्ट्रॉय कर देते हैं। जो हर एक चीज़ है, अपना खाना पीना, ड्रेसिंग, सब कुछ एक मैथमेटिकली वे या एक फिलोसॉफिकली वे में करते हैं, तो इस तरह वो अपने आप को भी डिस्ट्रॉय कर देते हैं। तो वो उनकी जो फोली है वो Jonathanswift ने इसके तौर पे लिपुटेंस के तौर पे रिप्रेजेंट किया है कि जो ह्यूमन लाइफ है वो किस तरह से अपने आप को जो है वो डिस्ट्रॉय कर रही है या एक बेवकूफ़ी कर रही है, किस तरह के वो फ़िलोसफीज़ झाड़ रहे हैं या मैथमेटिकली किस तरह से वो इंग्लैंड की सिचुएशन जो है उस उसको दिखाया गया है कि वो ऐसी जो है वो टेक्निक्स बनाई जा रही हैं या फ़िलोसफीज़ बताई जा रही हैं जिनका कोई फ़ायदा नहीं है वहाँ के लोगों को। तो इस तरह जिस तरह वो दिखाया गया था कि वो एक जो होता है उसमें एक नेक्स्ट हमारे पास ह्यूनम्स आ जाते हैं। जो ह्यूनम्स हैं ये भी एक सिंबल है जिसमें इंग्लैंड की जो सिचुएशन है इसमें दिखाई गई है कि जो लोग हैं वो किस तरह से गिरे हुए हैं, कि उनके जो उनको कंपेयर किया जाता है हॉर्सेस की जो हॉर्सेस जो है उनके साथ उसको और उनको शो किया गया या उनको कंपेयर किया गया। तो वो वहाँ पे दिखाया जाता है कि वो जो हॉर्सेस हैं वो किस तरह से बातें करते हैं, बातचीत करते हैं। तो वो जो गुलिवर होता है वो उनकी जो ज़ुबान है वो जब सीखता है तो उसे मालूम पड़ता है कि ये कितने अच्छे हैं इंसानों से, किस कदर अच्छे हैं, और वहाँ पे जो सर्व कर रहे होते हैं उनको वो याहूज़ होते हैं जो कि ह्यूमन काइंड से रिलेट करते होते हैं। तो वो अपने जो है उनके साथ अपने आप को कंपेयर कर रहा होता है कि जो ह्यूमन्स हैं वो कितने अच्छे हैं और जो ह्यूमन काइंड है वो कितनी गिरी हुई है या किस तरह से ये सर्वाइव कर रही है, कि इनकी इतनी भी औकात नहीं या वैल्यू नहीं है कि ये ख़ुद को जो है वो सेव रख सकें या अपने आप को जो है वो इस काबिल भी नहीं है ये सर्व करें ह्यूमन्स को जो वहाँ पे हॉर्सेस की और हॉर्सेस होते हैं उनको। तो नेक्स्ट हमारे पास सिंबल आ जाता है क्लॉथिंग का। क्लॉथिंग जो है ये मुख्तलिफ़ जर्नीज़ जो हैं उनमें दिखाई गई कि किस तरह से उनकी क्लॉथिंग थी।
लिलीपुशंस जो थे उनके किस तरह से क्लोथिंग थी या वो किस तरह से अवार्ड्स नवाजते थे, उनके जो भी वे था। तो ये मुख्तलिफ़ जो प्लेसेस प्लेस टू प्लेस जो है इंग्लैंड के वो किस तरह से उनकी क्लॉथिंग है या ड्रेसेस जो वे ऑफ ड्रेसिंग जो है वो किस तरह से वेरी करती है, ये चेंज करती है कि मुख्तलिफ़ जो प्लेसेस हैं उस पर जो क्लॉथिंग स्टाइल है वो डिफरेंट है। किस तरह से जिस तरह से ह्यूमन्स जो है वो जो याहूज़ को शो किया गया कि वो वो बिल्कुल नेक्ड होते हैं। इसके अलावा जो लिलीपुशंस होते हैं वो बहुत ही ज़्यादा लादे हुए आते हैं, ऐसे होते हैं जैसे कि शाही तौर पे वो उनको पेश किया जाता है। तो वो उनकी जो क्लॉथिंग स्टाइल है उसको शो करता है कि ये किस तरह से जो इंग्लैंड है इसमें भी क्लॉथिंग जो है वो वेरी करती है प्लेस टू प्लेस। जैसा कि अब भी है कि जो वेस्टर्न ड्रेसेस है वो किस तरह से होते हैं, जो हमारे ड्रेसेस है वो ट्रेडिशनल होते हैं। हर एक ने जो अपने रिलीजन के मुताबिक जो या जिस तरह से उसके पर्सपेक्टिव हैं उस तरह से वो ड्रेसिंग करते हैं या मुख्तलिफ़ प्लेस टू प्लेस वेरी करता है कि किस तरह से जो ड्रेसिंग है वो वेरी कर रही है।